मुस्ते दस्तों मेरा ना मनमत बिरादर मेरे इस YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है और आज एक नया और बहुत ही महत्वपुर्न विशय आज हम चर्चा करने जा रहे हैं ये नए बिजनेस के बारे में जो आइडियाज है न्यू बिजनेस आडियाज ट्वेंटी ट्वेंटी दो हजार बीस में क्या आइडियाज नए बिजनेस के हैं उसके बारे में चचा करेंगे देखेँ इत्स छे इडियाज ऐसे हैं कि जिससे आप बहुत बड़ा और बहुत इम्पोर्टंट इस बिजनेस आप कर सकते हैं अधिक शॉरू करते हैं, और दूसरे इसमें आप स्टाटब भी चार्जिंग ऍवय। अभी देखो आजकल आप सबको पता है कि इलेक्ट्रिक वेहिकल आभी नेक्स्ट आ रहा है बहुत सारे लोग अभी इलेक्ट्रिक वेहिकल मतलब खरीदेंगे धीरे धीरे इसके बैट्ट्री और बाकी के चीज़ों का भी मतलब जाएगे तो लोग इसको पर्चेस करने लगे तो उसमें आप अपना इंवेस्ट्मेंट करके यह आप चालू कर सकते हैं देखिए इसमें बारा लाग का शुरू में आपको इंवेस्ट्मेंट आएगा यहां से आप स्टार्ट कर सकते हैं इसमें दो टाइप का चार्जिंग होता है तो वो दोने भी आप स्टार्ट कर सक तो उसमें जो स्लो चार्जिंग होता है उसको चार घंटे का मतलब टाइम लगता है तो उसमें आप ये एलेक्ट्रिक वेहिकल चार्जिंग स्टेशन मॉल्स पे या ऐसी जगह पे आप चालू कर सकते हैं जहां लोग आएंगे तीन-चार घंटे स्पेर करेंगे तब तब उन मैंनुभाट्शिंग स्टेशन कर सकते हैं या इसमें ये ये लेडी ब्लब का मैनुभाट्शरिंग है वह बिजनेस आप चालो कर सकते हैं ये ये लेडी ब्ल्ब आजकल बहुत मतलब सस्ते हो रहे हैं लेखिए गॉर्मेंट आफ इंडिया भीविसको शोपोर्ट कर रहें तो उसमें कम ओल्टेज में बल्ब चलते हैं आच्छे लाइट देते हैं जो उनकी बिजली होती है प्रगाश होता है वो अच्छा होता है इसलिए आप यह LED बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं तो LED बिजनेस का जो manufacturing process है कैसा है इसके बारे में आप research कर सकते हैं तो यह बहुत ही अच्छा बिजनेस है और आगे जाके इस बिजनेस को बहुत ही मतलब हमारा जो इंडिया है वो actually export करने लेगा इस field में तो अपना local market तो बहुत ही बढ़िया है लेकिन उसके साथ साथ आप इ इस लाग से भी ज्यादा इसमें investment करके आप अपना बिजनेस चालू कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छी opportunity है अलग-अलग मतलब इसमें varieties आती है अलग-अलग voltage के बल्ब आपको बनाना होता है तो बहुत ही अच्छा और पहुत ही potential वाला बिजनेस है तो आप इस चालू कर सकत बनाना है आपको nut बनाना है इसके लिए तो material लगता है उसमें आप रिमूव करते है मंटल उसका जो raw material लगता है उससे आप क्या करते है या अपना बोल्ट या फिर अपना नट बनाते है तो same way इसका opposite way इसका 3D printing इस पाप अपना design बना लो जो कुछ भी आपका बनाना है और उसका आप डायरेक्ट उसका प्रिंट ले सकते हैं यह 3D प्रिंटिंग यह टेकनलोजी आजकल आभी इसके आगे का फ्यूचर है और इसमें ही जादा से जादा इंजिनेरिंग का भी जो कुछ मट्रेल बनेगा जो कुछ भी बनेगा इसके आगे बनेगा इसको एडिटिव टेकनलोजी जो कुछ आप प्रिंट कर रहे हैं एक्चर प्रिंट हो जाएगा आपको मतलब डिजाइन करना है क्याड कैम पे सॉफ्ट्वेर पे और उसको प्रिंट दिना ले बस और आपको मट्रेल आपका रेडियो हो गया तो इसमें यह चीज़ें आप इसके फ्यूचर में बहुत ही महत्मा आने वाला है कि चीज़ों को थो इस चीज में बहुत आप बिजनेस' स्कार्थ कर सकते हैं बहुत ही बड़ेया बिजनेस है आप कोटेंशिचल बहुत जाता है और उसमें competition कम है और investment में भी थोड़ी शी कम है तो आप इसमें बुर जरूर जा सकते हैं चौता business है drone का business, drone manufacturing and training इसमें दोनों भी चीज़े आप कर सकते हैं, देखें आप drone तयार भी कर सकते हैं या आप drone का training, जो pilot training होता है, वो भी बहुत scope वाला business है तो ये दोनों business आप start कर सकते हैं, क्योंकि देखें drone का जो अभी नया field आ रहा है जैसे mobile technology है, जैसे drone technology का बहुत बढ़ा field है इसमें देखें इसमें बहुत सारी है, अभी आजकल आप सबको पता है कि जो cinematography है या फिर photography है, या videography है, पूरा videos आपके cities के, पूरा area जहां हम पहुंच लहीं सकते हैं, वहाँ वो drone पहुंच सकता है तो हर चीज, even surveillance में, defense में, ये सभी चीजों में आभी आजकल drone technology का use हो रहा है जिसको हम UAV बोलते है, unmanned vehicle, तो unmanned vehicle याणि drone आप use करकी ये पूरा हम कर सकते हैं देखें, इसमें बहुत बड़ा scope है, बहुत सारे field, नए-नए field ये इसके लिए open हो रहे हैं इसमें आप training भी दे सकते हैं, इसमें spare part का business भी चालो कर सकते हैं आप तो इसमें बहुत सारा scope है, तो ये business नया है और ये business में scope भी बहुत बढ़िया है ये नए जो start-ups है, इसके लिए भी बहुत अच्छा ये business हो सकता है अच्छा जो business हम discuss करने जा रहे हैं, वो liquid soap manufacturing, अभी देखो liquid soap जो है आजकल, आजकल तो मतलब soap का बहुत बढ़ा market है और liquid soap का बहुत बढ़ा market अभी आ रहा है इसका reason मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि देखिए जो hygiene का awareness है वो बढ़ते जा रहा है जो मतलब पहले के जमाने में सिर्फ cities में था भी rural areas में भी हो रहा है तो even हम flooring का जो हम फर्ष साफ करते हैं उसके लिए liquid cleaner लगता है hand मतलब दोने के लिए, हाथ दोने के लिए आपको सेने लगता है तो इसके लिए भी लगता है toilet cleaner होता है और बहुत सारी ये cleaning के लिए हमको चीज़े आजकल लिक्विड चाहिए तो लिक्विड जो cleaner है उसका बहुत ही बड़ा market अभी आ रहा है तो इसमें आप जरूट जा सकते हैं इसमें ज्यादा investment की जरूट ने इवन आप पचास हजार से start कर सकते हैं इवन पांचे लाका बाकल्स होती है अलग अलग 250 ml 500 ml वन लिडर उसमें आपका ब्रैंड आपका उसका चिपका क्या आप स्टार्ट कर सकते हैं और आज़ी जो बिजनेस रूट जार रहे हैं वह बिजनेस है और बॉट्रूगेटेट बॉक्सेस का बिजनेस है इसका बहुत ही बड़ा डिमांड बढ़ते जारा है निजनेस रखकता है और इसका बिजनेस बढ़ते जारा है और ऊपर वाला निचार और अलग का उनदर ये रहे हूए इसमें बनाया जाता है इसलिए इको फ्रेंटली होता है रिसाइकलेबल होता है इसमें कुछ एवार्मेंट को हानी नहीं होती है तो उसमें दूसरा है कि इसमें आप यह जो बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं इस बिजनेस को आप अलग-अलग आउडर लेके देखिए हर आज मतलब जो supplier है manufacturer है उसको उसके अनुसार मतलब इसकी डिमांड है कुछ बाक्स हो चोटे होता है कुछ बड़े होते हैं उसको पैकिंग करते वक्त उनका जो पुद का ब्रांड है उसके उपर प्रिंट लगता है उनको यह भी कर सकते हैं उसमें तो यह बहुत ही बड़ा बिजनेस है और इसमें आप मतलब जा सकते हैं स्कोब भी बढ़िया है और यह फ्यूचर वाला बिजनेस है और इस वीडियो फ्रेंट्स बहुत बहुत धनवाद आपका यह वीडियो देखने के लिए और यह मेरा यूट्यूब चैनल आप जरू सब्सक्रेब कीजिएगा और आपके कुछ भी सवाल है तो आप नीचे मे मेरे कमेंट बक्स में जरू लिख के भीजिएगा मैं उसके आंसर देखूँगा